ये वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों लास्ट में ही लाइक और सब्सक्राइब करना। फ्रेंड्स चलते हैं सीधे मोबाइल की स्क्रीन पर, मैं बिल्कुल आपको लाइव दिखाता हूँ पूरा जो पेमेंट सेटअप कैसे करते हैं Facebook Page का। ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही मैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर चलता हूँ, मैं अपना सबसे पहले देखिए ये दिख रहा होगा आपको, मेरा ये Facebook Page है और जैसे ही मैं इस पे चलता हूँ, अब देखिए यहाँ पे प्रोफेशनल डैशबोर्ड करके आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। जस्ट इस पे क्लिक करते हैं दोस्तों और अब देखिए थोड़े नीचे चलते हैं, आपको ये पे आउट्स दिख रहा होगा, यहाँ से भी जाके कर सकते हैं। मैं आपको एक लोगों को ये बता देता हूँ, ये मोनिटाइजेशन का जो है इसके अंदर से हम देख सकते हैं कि कौन कौन सा हमारा क्राइटेरिया अभी एलिजिबल हुआ है मोनिटाइजेशन के लिए और कौन सा नहीं। दोस्तों ये सभी PayOut के लिए एक ही तरीका होगा जो आज मैं बताने वाला हूँ। ये देखिए दोस्तों, इसमें बहुत सारे आपको दिख रहे होंगे एलिजिबल क्राइटेरिया। पेमेंट सेटअप का जो प्रोसीजर है वो सेम ही रहेगा। मैं आप लोगों को मेरा स्टार का एलिजिबल दिखाई दे रहा है फ्रेंड्स, मैं इसमें आप लोगों को बिल्कुल लाइव करके बताऊंगा। प्रोसीजर तो सेम ही रहेगा सभी के लिए। आप इसको लास्ट तक वॉच कर लो, कभी दोबारा आपको इससे रिलेटेड कोई दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
ये देखिए फ्रेंड्स, आपको दिख रहा होगा ऐड PayOut अकाउंट। जैसे इस पर क्लिक करते हैं, ये अभी तो मैं ये बता रहा हूँ कि अभी सब कुछ देखो मेरा जीरो जीरो दिखाई दे रहा है क्योंकि मैंने सेटअप नहीं कर रहा। मैं आप लोगों के साथ बिल्कुल लाइव करके दिखाऊंगा इस शुरू से लेके और एंड तक। फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो होने वाला है। ये देखिए let's start with the basic, ये ऑप्शन दिख रहा होगा। इसमें फ्रेंड्स आपको अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, जो भी डेट ऑफ बर्थ है और ये कंट्री हो गया। इसमें दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखना, जो आपका जो आधार कार्ड पे और इस तरीके से ही जो नाम लिखा हुआ है proper first name, last name, date of birth, उसी हिसाब से आपको फिल करनी है। अदरवाइज आप लोगों को बाद में बहुत प्रॉब्लम को फेस करना पड़ सकता है। अब दोस्तों जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक किया, अब चलते हैं। दोस्तों मैं बिल्कुल लाइव दिखा रहा हूँ, इसलिए हो सकता है इसमें एक दो सेकंड का टाइम ज़्यादा लग जाए। ये देखिए एंटर बिजनेस इन्फो, इसमें क्या है, ये कंट्री हो गया अपना इंडिया और इंडिविजुअल सोल प्रोप्राइटर। फ्रेंड्स इसमें बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, प्राइवेट कॉर्पोरेशन, गवर्नमेंट, इस तरीके से करके हमको करना है इंडिविजुअल सोल प्रोप्राइटर, क्योंकि हमारा पेज का हम ओनर है अपने Facebook Page के, इस तरीके से। और दोस्तों अब जैसे ही करते हैं नेक्स्ट पे क्लिक, जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, अब जो इंटरफेस आप लोगों के सामने आएगा मैं बताता हूं आपको। ये बिल्कुल लाइव चल रहा है यार, मैं आपको बिल्कुल लाइव दिखा रहा हूँ। एंटर योर इन्फो, वो तो सेम चीज़ है, लीगल फर्स्ट नेम हो गया, मिडिल नेम है तो आप उसको दे सकते हो, अदरवाइज मेंशन मत करना, और लास्ट नेम और ये एड्रेस वगैरह मेरे कुछ थे ऊपर आपको दिख रहे होंगे। ये दोस्तों एड्रेस आपका मेलिंग एड्रेस बिल्कुल प्रॉपर होना चाहिए एक तरीके से, जो भी मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये सब आपको फुलफिल करनी है। अब फ्रेंड्स इसमें जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होती है permanent account number, PAN number. मैं यहाँ पे आपको लाइव अपना परमानेंट अकाउंट नंबर भर के दिखाऊंगा। फ्रेंड्स ये बहुत ज़्यादा आप सही से करना, इसमें गलती मत करना, अदरवाइज प्रॉब्लम को फेस करना पड़ेगा। मैं सिंपली इसमें अपना पैन नंबर जैसे मेंशन कर देता हूँ और जैसे ही मैं पैन नंबर मेंशन करूँगा फ्रेंड्स, ये नीचे आपको दिख रहा होगा एक ऑप्शन, थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते हैं, ये देखिए ये चीज़ें तो मैं आपको बता चुका, पैन नंबर प्रॉपर तरीके से भरना। अब देखना दोस्तों, ये अंडर पेनल्टीज ऑफ परजरी ये कुछ इस तरीके से है। जस्ट इस पे आपको क्लिक करना है और जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों और अब कर देंगे नेक्स्ट। फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो होने वाला है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, इसको वीडियो को लास्ट तक देख लेना। फ्रेंड्स जैसे ही आप उसको करोगे तो आपको इंटरफेस कुछ अलग दिखाई देगा। मैंने अपना बैंक सेटअप कर रखा है, आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, वह मैनुअली बैंक लिंक्ड और एक पेपल अकाउंट करके। तो आपको अगर आपके पास पेपल अकाउंट है तो उसको कर सकते हैं, अदरवाइज मैनुअली अपने बैंक को लिंक कर सकते हैं। वहाँ सिंपल आपसे बैंक की डिटेल पूछेगा वो, सिंपली आप वहाँ पे उनको फिल कर देना जो भी बैंक अकाउंट नंबर है इस तरीके से। मैंने फ्रेंड्स ये ऑलरेडी कर रखा है, इस वजह से वहाँ पे पेपल अकाउंट एक होता है, पेपल अकाउंट दोस्तों एक ऑनलाइन ऐप होता है, उसके थ्रू हम उसको यूज कर सकते हैं। वो इतना कोई ज़्यादा वो नहीं है, आप मैनुअली अपना बैंक अकाउंट लिंक कर देना। और जैसे ही मैंने अपने बैंक को सेलेक्ट किया, लिंक पेमेंट मेथड पे इस पर क्लिक करते हैं। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आ गया जो और टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है, ऐड योर टैक्स इन्फो। मैं इस टैक्स के बारे में लास्ट में भी आपको डिटेल से बताऊंगा एकदम, ये कब कितने पैसे आते हैं, कैसे होगा कैसे नहीं। फ्रेंड्स ये देखिए जैसे ही मैं इस पे ऐड टैक्स इन्फो पे क्लिक करूंगा और अब चलते हैं आगे। इसके बारे में डिटेल से मैं बताऊंगा आपको लास्ट में, अभी तो मैं फॉर्म फिल करके बता रहा हूं आपको, बिल्कुल लाइव चल रहा है दोस्तों ये, ताकि आप लोगों को कोई कंफ्यूजन ना हो। ये मेरे को बोल रहा है कि आप अपनी जो प्रोफाइल है फेसबुक प्रोफाइल उससे ही कंटिन्यू करना पड़ेगा। मैं इससे ही कंटिन्यू, क्योंकि हमने पेज भी अपना उससे ही बना रखा है और उसी हिसाब से ये बोल रहा है कंटिन्यू एज मनोज। हो सकता है आपको एक ऑप्शन और दिखेगा, यहाँ पे आपका ईमेल आईडी पासवर्ड के लिए मांगेगा तो आप उसको फिल कर देना, फिर सेम यही इंटरफेस आप लोगों के सामने आ जाएगा। जैसे उस पर क्लिक किया आप दोस्तों देखिए यहाँ पे tax information get started, what is your tax classification. सबसे पहले तो हमको इसको क्लिक करना है, हमेशा हमको इंडिविजुअल इसको क्लिक करना है। अगर आपका कोई बिजनेस अकाउंट है तो आप बिजनेस वाले पे भी क्लिक कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अब जैसे इंडिविजुअल पे क्लिक किया, अब मैं नीचे आपको बता देता हूँ, ये बोल रहा है are you a US citizen, US permanent resident, green citizen. तो हम यूएस सिटीजन तो है नहीं, हम इंडियंस है। सिंपली हमको यहाँ पे कर देना है नो पे क्लिक। ये इस चीज़ को आप ध्यान रखना, कहीं आप यस मत कर देना, अदरवाइज इसमें कुछ और आप लोगों को प्रॉब्लम को फेस करना पड़ेगा। जैसे ही मैंने नो पे क्लिक किया और फ्रेंड्स अब ये देखिए नीचे कुछ और दिखा रहा होगा आपको, are you acting as an intermediator agent, इस तरीके से। मतलब आपको इंटरमीडिएटर एजेंट हो बीच में, हम तो खुद सोल प्रोपराइटर है अपने पेज के, तो दोस्तों हमको सिंपली इस पे यहाँ पे करना है नो पे क्लिक। जैसे ही नो पे क्लिक करेंगे दोस्तों, अब ये नेक्स्ट का इन्हें ऑप्शन आप लोगों को दिख रहा होगा, जस्ट इसको क्लिक करते हैं और अब देखिए जो आप लोगों के पास इंटरफेस देखने को मिलेगा। ये एक चीज़ मैं बताना चाह रहा हूँ आपको, जैसे पहले दिख रहा होगा आपको फुल नेम, ये तो मैंने दे ही दिया। अब यहाँ से कंट्री सेलेक्ट कर सकते हैं अपनी, हमारा इंडिया है कंट्री, तो इंडिया सेलेक्ट करना होगा। ये बाय डिफॉल्ट कुछ और आता है, तो सिंपली जैसे ही मैं स्क्रॉल करता हूँ नीचे दोस्तों, ये देखिए ये आ चुका है इंडिया। जैसे इंडिया यहाँ पे क्लिक किया और अब ये देखिए टैक्स पेयर आइडेंटिफिकेशन नंबर, ये टिन नंबर के लिए बोल रहा है I have known US TIN. Just simply आपको इस पर क्लिक करना है क्योंकि ये यूएस के बारे में कुछ बोल रहा है इस तरीके से। तो हम नॉन यूएस हैं तो इसलिए मैंने इसको कर दिया I have a non US TIN number. और फ्रेंड्स अब देखिए जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे अब आप लोगों के सामने ये इंटरफेस आएगा। ये दोस्तों बिल्कुल ध्यान से भरना मैं बता रहा हूँ, जैसे कंट्री प्रॉपर सेलेक्ट किया हुआ है, आपका जो मेलिंग एड्रेस है, जो एग्जैक्ट मेलिंग एड्रेस है वो आप लोगों को भरना है, ये सिटी, स्टेट इस तरीके से, और ये पोस्टल को। और दोस्तों आप जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, ये देखिए ऐड योर मेलिंग एड्रेस, ये पूछ रहा है कि आपका जो मेलिंग एड्रेस है और जो परमानेंट एड्रेस है सेम है, तो मैंने इसको same as permanent address mailing add, और जैसे इसको नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, अब देखिए फ्रेंड्स ये इंटरफेस आ गया, provide additional detail relating to your services. इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं है, लोकेशन ऑफ वेयर सर्विसेज और will be physically perform. ये पूछ रहा है कि मतलब आपकी जो भी सर्विसेज है यूएस के अंदर रहेगी या यूएस से बाहर, तो मैं इस पर सिंपली हमको क्लिक करना है, zero percent of services will be physically perform inside the United State. हम यार यूएस में थोड़ी है, हम इंडियंस हैं, इंडिया में रहते हैं, तो हमारा यूएस से क्या लेना देना है, हमें तो यूएस से सिर्फ पेमेंट लेनी है। तो हमको सिंपली यहाँ पे यही करना है। ये जीरो परसेंट ऑफ सर्विसेज वाला आप लोगों को दिख रहा होगा। ये इसमें और भी एक ऑप्शन है, आप इन चीज़ों को चक्करों में मत पड़ना। Services will be physically perform inside and outside of the United State, इसका मतलब मैं बता ही चुका, हमें यूएस से कोई लेना देना नहीं है। ये इनसाइड अगर आप यूएस के रेजिडेंट हो या वहाँ रहते हो तो आप इस चीज़ को ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हो, और आप परमानेंटली अगर यूएस में रहते हो तो हंड्रेड परसेंट वाला आप क्लिक करोगे। हमें जीरो परसेंट वाले पे क्लिक किया और फ्रेंड्स अब देखिए जो इंटरफेस आप लोगों के सामने आएगा, जैसे ही इस पे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, ये देखिए कंसेंट एंड साइन। <coughs> ये फ्रेंड्स नॉर्मल इतनी सी कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है। I consent to provide electronic signature, ये वो ही बोल रहा है कि इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर आप करके करोगे या कैसे है कैसे नहीं, जस्ट सिंपली आप इस पर चेक कर देना। और फ्रेंड्स अब चलते हैं नीचे, इसमें नीचे दोस्तों देखिए ये दिख रहा होगा I certify that have the capacity to sign person identify online of this. ये बोल रहा है कि मेरे पास ये अथॉरिटी है जो भी सिग्नेचर वगैरह की है, तो सिंपली हमको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप सिग्नेचर अपना कर सकते हैं, डिजिटली सिग्नेचर कर सकते हैं या टाइप योर फुल नेम। मैं फिलहाल इसमें अपना नाम लिख देता हूँ, या आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कैसे करना है। अगर डिजिटली सिग्नेचर करने हैं तो आप कर सकते हैं, अदरवाइज आप अपना नाम भर सकते हैं यहाँ पे अपना इजीली जो नाम आपका वैलिड नेम है जो आपके आधार कार्ड वगैरह पे है इस तरीके से। और फ्रेंड्स ये दिख रहा होगा एक ये, ये तो आज की डेट बोल रहा है कि आज आप जैसे मैं आठ एक दो हज़ार तेईस को सबमिट कर रहा हूँ तो वो वाला ऑप्शन था यहाँ पे। पहले मैं यहाँ पे अपना नाम दे देता हूँ, आप भी सिंपली अपना नाम दे देना। दोस्तों इसके बारे में बहुत और बात करने वाला हूँ, ये इतना कोई ज़्यादा वो नहीं है, ये बहुत बाद में काम आता है, तब हम बहुत अच्छी खासी अर्निंग करते हैं, तब इसके बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक किया, ये थोड़ा सा लाइव चल रहा है यार बिल्कुल इस तरीके, ये आपको दिखेगा रिव्यू एंड सबमिट, ये वाला ऑप्शन आप लोगों के सामने पूरा दिखाई देगा। इसको आप पढ़ सकते हो जो भी अगर आप पढ़ना चाहो तो।
नहीं।
मैं इसमें आपको मेन मेन चीज़ें बता देता हूँ। ये पूरा फॉर्म हम फिल कर चुके हैं, उसी को ही दिखा रहा है। ये जैसे नेम, कंट्री और ये एड्रेस वगैरह आप लोगों को दिख रहा होगा नीचे, यहाँ पे जो भी मेलिंग एड्रेस है, कंट्री और इस तरीके से सिटी टाउन, ये हम जो ऑलरेडी फिलफिल कर चुके हैं दोस्तों, वही हमसे एक बार कंफर्मेशन के लिए बोल रहा है। तो ये चीज़ें हम पहले ही ऑलरेडी फिल कर चुके हैं, इसमें ज़्यादा कोई इतना हमको टाइम खराब नहीं करना। ये सिंपली हम लोगों से दिखा रहा है, एक बार आपने इस तरीके से इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की है। अब फ्रेंड्स देखिए इसमें चलते हैं, यहाँ पे ये फॉरेन टैक्स आइडेंटिफाई नंबर, ये हमने पैन नंबर जो अपना मेंशन किया था वही चीज़ बता रहा है इस तरीके से। और इसमें ये पार्ट टू पार्ट थ्री सर्टिफिकेशन है, ये इतने कोई ज़्यादा नहीं है, अगर आपके पास टाइम हो तो आप इनको पढ़ सकते हो। और सिंपली ये देखिए, I certify that I have the capacity to sign for the person identify, इस तरीके वही एक मेरे पास ही अथॉरिटी है, मेरे Facebook Page से रिलेटेड जो भी होगा उसके ऊपर साइन करने की, वही चीज़ है। सिंपली मैंने उस पर क्लिक कर दिया और ये साइन here का दिखा रहा है कि आपने साइन तो मैंने किया नहीं, यहाँ पे नाम दिया था मैंने अपना, तो वही चीज़ें दिखा रहा है, ये एड्रेस वगैरह, डेट ऑफ बर्थ, सारी चीज़। फ्रेंड्स आप इन चीज़ों को फुलफिल हम ऑलरेडी कर चुके हैं, ये सिंपली। और अब देखिए दोस्तों ये दिख रहा होगा सबमिट फॉर्म का एक ऑप्शन। जैसे ही दोस्तों सबमिट फॉर्म पे क्लिक करते हैं, अब देखिए जो इंटरफेस आप लोगों के सामने आएगा। मैं बिल्कुल यार लाइव दिखाया है, मैं कोई इस तरीके से कोई रिकॉर्डिंग नहीं कर रखी थी पहले या मैं उसको कर रहा हूँ, इस तरीके से बिल्कुल लाइव चल रहा है। ये देखिए टैक्स प्रोफाइल। अब फ्रेंड्स ऊपर ही ऊपर आप देख सकते हो ऑप्शन ये दिख रहा होगा your tax information is complete. और ये जो इन्फॉर्मेशन है legal name, tax payer identify number, जो तो हम ऑलरेडी फिल कर ही चुके, ये पूरा डिटेल दिखा रहा है। ये फॉर्म टाइप का नाम है W eight eight B E N, ये फॉर्म होता है, आप चाहो तो इसको जाके गूगल से भी डाउनलोड कर सकते हो, वहाँ देख सकते हो। और अगर आप इसमें कोई इन्फॉर्मेशन Update करना चाहते हो तो फ्रेंड्स बड़ी इजीली यहाँ से Update कर सकते हैं। Get your tax document electronically, ये बोल रहा है कि I want paperless delivery. आप चाहते हो कि आपके सारे जो भी आपसे कॉन्टेक्ट करे किसी चीज़ से रिलेटेड तो ऑनलाइन मेल के थ्रू करे या परमानेंट एड्रेस पे भेजे, इस तरीके से। आज की तारीख में सब मेल पे ही चलता है यार। अब देखिए दोस्तों ये आ रहा ऐड योर टैक्स इन्फो, और नीचे देखिए successfully edit payment account. Friends मैंने बहुत बिल्कुल लाइव दिखाया, बहुत अच्छे तरीके से बताया दोस्तों। इस फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं थोड़ी और इस टैक्स फॉर्म के बारे में। दोस्तों ये टैक्स फॉर्म हमको तब काम में आएगा जब हम बहुत ज्यादा इनकम करने लग जाएंगे फेसबुक से, तब इसको फुलफिल करना होता है। अगर आप इसको अभी नहीं भी भरोगे तो कोई इश्यू नहीं है। फेसबुक जब आप इसके क्राइटेरिया को पूरा कर लोगे और अच्छी खासी इनकम शुरू कर दोगे तो ऑलरेडी आपके पास एक मेल करेगा, खुद से पूछेगा, ये सारी डिटेल आप लोगों से मांगेगा, उस टाइम भी आप फिल कर सकते हैं। और अगर आपको अभी फिल करनी है तो प्रोसीजर फ्रेंड्स मैंने आप लोगों को बता दिया है, सारी चीज यही है। अभी जो थोड़ी बहुत इनकम होती है दोस्तों उसके ऊपर ये कोई एप्लीकेबल नहीं होता। ये बहुत ज्यादा अमाउंट जब ट्रांसफर होएगा आपके अकाउंट में या बहुत ज्यादा अर्निंग करने लग जाओगे तब फेसबुक आपसे पूछेगा। आप चाहो तो इसको तब भर लेना, चाहे अभी भर लेना। अगर अभी भरना है तो फ्रेंड्स प्रोसीजर मैंने बता दिया है। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि मेरे चैनल पे हमेशा आपको अच्छे अच्छे कंटेंट देखने को मिलते रहेंगे। फ्रेंड्स मिलते हैं किसी अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए सीखते रहिए, ध्यान रखिए, बेस्ट।